हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल engineering Guruji में। आज के इस वीडियो में दोस्तों rim and double face alignment के बारे में जानेंगे। डबल फेस को सिंगल फेस में किस तरीके से कन्वर्ट किया जाता है उसके बारे में जानेंगे दोस्तों। आज से रेगुलर तीन वीडियो अपलोड होगा। एक डबल फेस को सिंगल फेस में किस तरीके से कन्वर्ट करते हैं, दूसरा हम लोग वर्टिकल मोमेंट के Alignment को समझेंगे डबल फेस से, और तीसरा हॉरिजॉन्टल मोमेंट को समझेंगे हम लोग डबल फेस डायल इंडिकेटर से दोस्तों। तो वीडियो बहुत नॉलेजेबल होने वाला है। अगर चैनल में नए हैं और इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा दोस्तों। चैनल का मेंबरशिप अभी तक अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो तुरंत जाकर चैनल का मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मेंबर्स के लिए स्पेशल वीडियो अपलोड हो चुके हैं दोस्तों। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। वीडियो में बने रहिएगा अंत तक, वीडियो को एकदम स्किप मत कीजिएगा दोस्तों। इसी वीडियो में डबल फेस को सिंगल फेस में करने का तरीका भी बताऊंगा, साथ में इसका फॉर्मूला भी मैं बताऊंगा कि डबल फेस जो Alignment रहता है उसका फॉर्मूला क्या है। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि डायल इंडिकेटर को किस तरीके से सेट किया जाता है। ये जो देख रहे हैं दोस्तों, ये Pump है और ये मोटर है। यहाँ आप लोगों को ड्राइंग में पता चल गया होगा। Pump को हमेशा मास्टर माना जाता है दोस्तों, और इसके बोल्ट वगैरह, पाइपलाइन के बोल्ट वगैरह सारा टाइट कर दिया जाता है और एक इक्विपमेंट को मास्टर माना जाता है। Pump को या मोटर को, ज़्यादातर Pump को मास्टर माना जाता है दोस्तों। ज़्यादातर जो Pump है उसी को मास्टर माना जाता है। ठीक है, इसको आप लोगों को याद रखना है। अब Pump का बेस बोल्ट वगैरह सारा टाइट कर दिया आपने। यहाँ पे इस तरीके से स्टैंड आता है दोस्तों, जो कि आपको खुद से बनाना पड़ता है या तो आपको रेडीमेड भी मिल लेगा, बट जो खुद से बनाइएगा उस पर अच्छी तरीके से आप डायल इंडिकेटर को सेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से Pump में क्लैंपिंग कर दिया जाता है डायल, डायल इंडिकेटर का जो स्टैंड है उसको, और इस तरीके से दो फेस में लगाया जाता है डायल इंडिकेटर, फेस वन और फेस टू, और एक रेडियल में लगाया जाता है दोस्तों। ठीक है, ये रेडियल है और इसको एक्सल बोला जाता है। रेडियल एंड एक्सल Alignment भी जो बोला जाता है उसी को Rim and face alignment भी बोला जाता है। दोनों सेम ही चीज है। रेडियल मतलब रेडियल हो गया, और एक्सियल जिसको अभी मैं फेस वन और फेस टू लिखा हुआ हूँ, इसको एक्सियल वन और एक्सियल टू भी आप लोग बोल सकते हैं दोस्तों। तो इस तरीके से दो डायल इंडिकेटर लगते हैं फेस की ओर से, और एक रेडियल में डायल इंडिकेटर लगाया जाता है। यहाँ तक आप लोगों को क्लियर हो गया होगा दोस्तों। उसके बाद आपको डिस्टेंस लेना पड़ता है। डिस्टेंस क्या-क्या लेना पड़ता है? डिस्टेंस दोनों डायल इंडिकेटर, जो फेस डायल इंडिकेटर है, दोनों डायल इंडिकेटर का नीडल जहां पर टच करेगा वहां तक का डिस्टेंस। दोनों फेस डायल इंडिकेटर का नीडल सोचिए यहां से लेकर यहां तक टच है, तो कपलिंग का डायमेंशन हुआ ये ए जिसको लिखा हुआ है, ये कपलिंग डायमेंशन हुआ। ठीक है दोस्तों, पूरा कपलिंग का डायमेंशन नहीं ले लेना है।
जहाँ पे फेस डायल इंडिकेटर का नीडल टच किया है यहाँ से यहाँ तक, वहीं तक का डिस्टेंस आप लोगों को लेना है, जिसको ए बोला जाता है दोस्तों। बी क्या है? Rim dial indicator का सेंटर, जहाँ पे कपलिंग में Rim dial indicator का जो ये वाला नीडल टच किया, ये वाला नीडल टच किया है, सोचिए यहाँ पे ये वाला नीडल टच किया है, तो उसका सेंटर से लेकर मोटर का जो फ्रंट फुट है उसका बेस बोल्ट तक का जो डिस्टेंस है उसको बी बोला जाता है दोस्तों। सी किसको बोला जाता है? मोटर के फ्रंट फुट से लेकर मोटर के बैक फुट तक का जो डिस्टेंस है उसको सी बोला जाता है दोस्तों। और ये डायल इंडिकेटर है। इस तरीके के तीन डायल इंडिकेटर का इस्तेमाल किया जाता है। दो फेस में लगे हुए रहते हैं, इस तरीके से दो फेस में लगे हुए रहेंगे और एक रेडियल में लगा हुआ रहता है दोस्तों। डायल इंडिकेटर भी आपको देखने आना चाहिए, अगर नहीं आता है आपको देखना कि किस तरीके से डायल इंडिकेटर को रीड किया जाता है, तो इसका भी वीडियो मेरे चैनल में अवेलेबल है। all alignment videos को चेक कीजिएगा, प्लेलिस्ट को चेक कीजिएगा, जिस पे आप लोगों को ये वाला जो देख रहे हैं डायल इंडिकेटर देखने का प्रोसेस पता चल जाएगा और वीडियो के एंड में भी आप लोगों को मिल जाएगा दोस्तों। उसको जाकर आप लोग देख सकते हैं डायल इंडिकेटर को किस तरीके से देखा जाता है। ठीक है, तो यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। दो फेस डायल इंडिकेटर लगते हैं, एक रेडियल लगता है। इस तरीके से आपको सेटअप बनाकर और लगाना पड़ता है। मोटर का बेस बोल्ट वगैरह लूज रहता है दोस्तों, पंप का बेस बोल्ट टाइट कर दिया जाता है। डिस्टेंस क्या क्या लिया जाता है मैंने पहले ही बता दिया। फेस का जो दोनों प्लंजर से टच किया रहेगा, ये वाला जो देख रहे हैं निडल टच किया रहेगा कपलिंग में, वहां तक का डिस्टेंस। रेडियल का जो ये वाला निडल जहां पे कपलिंग में टच किया होगा वहां से लेके मोटर का फर्स्ट बोल्ट का डिस्टेंस और मोटर के फर्स्ट बोल्ट से लेकर बैक साइड का बोल्ट का डिस्टेंस, इसको सी बोला जाता है, ए बी सी। ये तीन डायमेंशन लेना पड़ता है आप लोगों को। और ये वाला तीन डायल इंडिकेटर का, रेडियल का और दो फेस का, ये छह रीडिंग आपको लिखना पड़ता है दोस्तों। ठीक है, अब हम लोग समझते हैं कि रीडिंग किस तरीके से लिखा जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। डायल इंडिकेटर आपने इस तरीके से सेट कर दिया। डायल इंडिकेटर को सेट करने के बाद ट्वेल्व ओ क्लॉक, ट्वेल्व ओ क्लॉक कहाँ पे होगा, घड़ी आपको देखना है। घड़ी में जो ट्वेल्व ओ क्लॉक होगा वो ऊपर की ओर होगा दोस्तों, और नीचे जो होता है सिक्स ओ क्लॉक है। जैसे कि यहाँ पे मैंने बना दिया, देखिए twelve o'clock, six o'clock, three o'clock और नाइन ओ क्लॉक, ये फोर डायरेक्शन का रीडिंग हम लोग को लेना पड़ता है दोस्तों। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, ट्वेल्व ओ क्लॉक में इसको सेट करके ऊपर की ओर रखना है। मोटर पंप और मोटर है सोचिए, और ये ऊपर का फेस है, ऊपर की ओर आपको डायल को रखना है, ये वाला रेडियल के डायल इंडिकेटर को, और ये ऊपर वाला फेस वन होगा और नीचे वाला फेस टू होगा दोस्तों। अब इस पे क्या करना है आप लोगों को, तीनों को ही जीरो सेट कर देना है, तीनों को ही इस तरीके से जीरो कर देना है। रेडियल का क्या होगा, ये वाला अभी नीडल यहाँ पे है तो रेडियल देखिए यहाँ पे जीरो है। फेस वन भी ऊपर की ओर है तो यहाँ पे देखिए फेस वन भी जीरो है।
फेस टू जो है दोस्तों वो नीचे की ओर है, सिक्स सिक्स ओ क्लॉक की ओर है। तो देखिए यहाँ पे सिक्स ओ क्लॉक में ये जीरो मैंने सेट कर दिया है। अब ये तीनों डायल इंडिकेटर को हम लोगों ने जीरो सेट कर दिया। अब धीरे धीरे आपको क्या करना है, थ्री ओ क्लॉक की ओर लेके आना है। इसको घुमाते हुए थ्री ओ क्लॉक की ओर लेके आना है, क्लॉकवाइज घुमाना है। घड़ी का कांटा जिधर घूमता है ना इस तरीके से, उस तरीके से आपको मोटर का बैक साइड खड़ा होना है और घड़ी का कांटा का डायरेक्शन में घुमाना है। तो ये थ्री ओ क्लॉक में आएगा दोस्तों। थ्री ओ क्लॉक में जब लेकर आइएगा उस समय जो Rim डायल इंडिकेटर का जो रीडिंग रहेगा उसको आप लोगों को नोट कर लेना है, इस तरीके से नोट कर लेना है। फेस डायल इंडिकेटर का जो थ्री ओ क्लॉक में जो रीडिंग होगा वो आप लोगों को लिख लेना है दोस्तों। फेस डायल इंडिकेटर भी थ्री ओ क्लॉक में चल जाएगा क्योंकि ये भी ऊपर है और ये भी ऊपर है। तो जब आप घुमाओगे ट्वेल्व ओ क्लॉक से तो दोनों ही थ्री ओ क्लॉक में आएगा। बट जो फेस टू है वो चल जाएगा नाइन ओ क्लॉक की ओर, क्योंकि यहाँ सिक्स ओ क्लॉक में था और यहाँ से घूमेगा वो, इस तरीके से घूमेगा। इस तरीके से जब घूमेगा ना दोस्तों तो वो नाइन ओ क्लॉक की ओर जाएगा। किधर जाएगा वो? नाइन ओ क्लॉक की ओर जाएगा। तो हम लोगों ने Rim डायल इंडिकेटर का ट्वेल्व ओ क्लॉक से थ्री ओ क्लॉक में लाया तो रीडिंग आया plus zero point one five. ये एग्जाम्पल है दोस्तों, ठीक है। अब फेस वन का हम लोगों ने रीडिंग ले लिया थ्री ओ क्लॉक में कितना आ गया, minus zero point one two. उसी तरह से एफ टू का जो फेस डायल इंडिकेटर टू है उसको हम लोगों ने जब घुमाया, ये वाला ये वाला जब थ्री ओ क्लॉक में आएगा दोस्तों फेस वन, तब फेस टू क्या होगा, नाइन ओ क्लॉक में चल जाएगा। तो हम लोग को नाइन ओ क्लॉक का जो रीडिंग है वो लिख लेना है प्लस जीरो पॉइंट वन, इस तरीके से लिख लिया। अब थ्री ओ क्लॉक से हम लोग को सिक्स ओ क्लॉक में लेकर आना है। थ्री ओ क्लॉक से सिक्स ओ क्लॉक में जब लेके आएंगे जो रेडियल का रीडिंग होगा उसको आपको नोट कर लेना है। फेस डायल इंडिकेटर का जो रीडिंग है वो आपको लिख लेना है यहाँ पे। फेस वन जब नीचे आएगा दोस्तों उस समय फेस टू ऊपर की ओर चल जाएगा ट्वेल्व ओ क्लॉक में, ऑपोजिट। ये सिक्स ओ क्लॉक में आया फेस वन तो फेस टू ट्वेल्व ओ क्लॉक में चल जाएगा। तो इसका जो रीडिंग रहेगा ट्वेल्व ओ क्लॉक में हम लोग लिख लेंगे फेस टू का दोस्तों प्लस जीरो पॉइंट वन फाइव। फिर से हम लोग क्या होगा, सिक्स ओ क्लॉक से नाइन ओ क्लॉक की ओर घुमाएंगे। जब नाइन ओ क्लॉक की ओर घुमाएंगे दोस्तों रेडियल का जो रीडिंग होगा उसको लिख लेना है, रेडियल डायल का जो रीडिंग होगा उसको आपको लिख लेना है। फेस वन जिसको एक्सल वन भी बोला जाता है उसका भी रीडिंग जो आएगा उसको आपको लिख लेना है। फेस टू जिसको एक्सल टू भी बोला जाता है उसका रीडिंग आपको यहाँ पे थ्री ओ क्लॉक, ये जब नाइन ओ क्लॉक में जाएगा फेस वन, फेस टू कहाँ पे आ जाएगा थ्री ओ क्लॉक में, उसका भी रीडिंग आपको लिख लेना है प्लस जीरो पॉइंट जीरो टू। इस तरीके से आप लोगों को रीडिंग फोर डायरेक्शन का रीडिंग ले लेना है दोस्तों, twelve o'clock, three o'clock, six o'clock और नाइन ओ क्लॉक। ये दोनों ऑपोजिट चलते हैं। अगर ये ट्वेल्व ओ क्लॉक में रहेगा फेस वन तो ये सिक्स ओ क्लॉक में रहेगा, ये अगर थ्री ओ क्लॉक में रहेगा तो ये नाइन ओ क्लॉक में रहेगा। और रेडियल सिंपल है दोस्तों, रेडियल क्या है, थ्री ओ क्लॉक में आएगा, सिक्स ओ क्लॉक में आएगा और नाइन ओ क्लॉक में आएगा। तो इसका रीडिंग आपने तीनों रीडिंग आसानी से लिख लिया। इसका मेजरमेंट कर लेना है, डिस्टेंस यहाँ तक का, यहाँ तक का जो डिस्टेंस है, दोनों फेस डायल इंडिकेटर का नीडल जहाँ टच किया है कपलिंग में, वहाँ तक का रीडिंग आपको लिख लेना है मेजर करके एम mm में। जितना भी मेजरमेंट है सब एम mm में लेना है दोस्तों। ए जो कपलिंग का डायमेंशन है वो 500 है, बी यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो 800 है, और सी यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो 1200 एम एम है। वो सारा मैंने लिख लिया। इस तरीके से आपको रीडिंग लिख लेना है दोस्तों। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ये छः रीडिंग लेना पड़ता है। ये छः रीडिंग लेने के बाद दोस्तों Alignment करते समय आप एक ही फेस का रीडिंग लिख सकते हैं। तो आपको अभी फाइनल फेस रीडिंग निकालना पड़ेगा। फाइनल फेस रीडिंग, यहाँ पे तो दो फेस का रीडिंग मिल रहा हम लोग को, दो एक्सियल का रीडिंग मिल रहा, बट अभी सिंगल करना है इसको, फाइनल रीडिंग निकालना है। फाइनल रीडिंग किस तरीके से निकालेंगे वो भी मैं बता देता हूँ। फाइनल रीडिंग का एक फॉर्मूला आता है दोस्तों, जो कि आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे हम लोग फाइनल रीडिंग अभी निकालेंगे दोस्तों। फाइनल रीडिंग का फॉर्मूला क्या है, F one minus F two. तो जो जो रीडिंग वहाँ पे आया था मैं यहाँ पे लिख दिया। देखिए यहाँ पे जो जो रीडिंग आया था तीनों का, वन टू थ्री, रेडियल का भी जो रीडिंग आया था यहाँ पे वो लिख दिया, एफ वन का भी जो रीडिंग था यहाँ पे लिख दिया, और एफ टू का भी जो रीडिंग था वो मैंने यहाँ पे लिख दिया। अब इसका फॉर्मूला क्या है दोस्तों, F one minus F two. F one के साथ एफ टू को माइनस करेंगे तो फाइनल रीडिंग आ जाएगा। और ये देखिए यहाँ पे मैंने लिख दिया, यहाँ पे कंफ्यूज होता है माइनस कैसे हो जाता है। यहाँ पे देखिए प्लस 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 होता है, प्लस माइनस माइनस होता है, माइनस माइनस प्लस होता है, और माइनस प्लस माइनस होता है। इसको याद रखना है, ये याद नहीं रहेगा तो Alignment आप नहीं कर सकते हैं दोस्तों। अब हम लोग इसका फाइनल रीडिंग निकालेंगे। फाइनल रीडिंग निकालना सिंपल सा है, आपको फोर डायरेक्शन का निकालना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, ट्वेल्व ओ क्लॉक का निकालते हैं दोस्तों। किसका निकालते हैं, ट्वेल्व ओ क्लॉक का निकालते हैं। ट्वेल्व ओ क्लॉक का निकालेंगे तो एफ वन के साथ एफ टू को माइनस करना है। तो एफ वन कितना है यहाँ पे, ट्वेल्व ओ क्लॉक जीरो है, और जब इसका ट्वेल्व ओ क्लॉक लीजिएगा उस समय इसका सिक्स ओ क्लॉक लेना है दोस्तों, इसका ऑपोजिट लेना है, एफ टू का ऑपोजिट लेना है, इसका याद रखना है आपको। तो यहाँ पे जीरो है, क्या है, जीरो है, माइनस यहाँ पे क्या है, सिक्स में एफ टू का जीरो है, तो आंसर क्या आ जाएगा, जीरो दोस्तों। तो फाइनल रीडिंग में जो ट्वेल्व ओ क्लॉक का रीडिंग आएगा वो आएगा जीरो, इस तरीके से जीरो आ गया। अब हम लोग निकालेंगे थ्री ओ क्लॉक का रीडिंग, थ्री ओ क्लॉक का रीडिंग हम लोग निकालेंगे। तो थ्री ओ क्लॉक में कितना है देखना है आप लोगों को, एफ वन में थ्री ओ क्लॉक में आप लोगों को देख लेना है क्या है, minus zero point one two. इसके साथ आपको माइनस करना है क्या, एफ टू। एफ टू का रीडिंग कहाँ पे आएगा, यहाँ पे अगर एफ वन थ्री ओ क्लॉक में आएगा तो एफ टू नाइन ओ क्लॉक में आएगा दोस्तों, इसको याद रखना है। नाइन ओ क्लॉक के रीडिंग को आपको माइनस करना है। तो नाइन ओ क्लॉक का रीडिंग क्या है, प्लस जीरो पॉइंट वन।
इसका आंसर कितना आ जाएगा, यहाँ minus zero point one two minus कर देना है। प्लस माइनस क्या होता है यहाँ पे देख लीजिए, देखिए माइनस और प्लस क्या होता है माइनस, तो यहाँ पे सिंगल माइनस लिखना है। सिंगल माइनस लिखने के बाद zero point one, zero point one कर देना है। तो आंसर कितना आ जाएगा दोस्तों, बराबर minus zero point two two. तो थ्री ओ क्लॉक का जो रीडिंग आया दोस्तों वो आया minus zero point two two. ये थ्री ओ क्लॉक का रीडिंग हो गया। अब हम लोग सिक्स ओ क्लॉक का रीडिंग निकाल लेते हैं। सिक्स ओ क्लॉक का यहाँ पे देखना है आपको, सिक्स ओ क्लॉक का क्या है, एफ वन में, एफ वन में है minus zero point one nine, minus zero point one nine. फिर माइनस कर देना है आपको। ट्वेल्व ओ क्लॉक को देखना है, इसका जब सिक्स ओ क्लॉक देख रहे हैं तो इसका ट्वेल्व ओ क्लॉक देखना है। ट्वेल्व ओ क्लॉक का रीडिंग क्या था यहाँ पे, plus zero point one five था। अब इसको हम लोग प्लस माइनस माइनस हो जाता है, minus zero point one five करेंगे तो इसका जो आंसर आ जाएगा दोस्तों वो होगा minus zero point three four. तो जो सिक्स ओ क्लॉक का रीडिंग आ गया दोस्तों वो आ गया minus zero point three four. आप लोग माइनस भी करके देख सकते हैं दोस्तों। अब हम लोग नाइन ओ क्लॉक का देखेंगे, नाइन ओ क्लॉक का रीडिंग, तो इसका देखना है सबसे पहले एफ वन का नाइन ओ क्लॉक का रीडिंग क्या है, माइनस जीरो पॉइंट वन। फिर आपको माइनस कर देना है इसके साथ कितने को, इसका जब हम लोग नाइन ओ क्लॉक का रीडिंग देख रहे हैं उस समय आपको इसका थ्री ओ क्लॉक का रीडिंग देखना है। तो थ्री ओ क्लॉक में क्या रीडिंग है दोस्तों, plus zero point zero two. Clear है। तो इसको अभी हम लोग करके देखते हैं, minus zero point one minus minus plus minus हो गया यहाँ पे जीरो पॉइंट जीरो टू। तो इसका जो आंसर आएगा दोस्तों वो हो जाएगा minus zero point one two. तो नाइन ओ क्लॉक का जो रीडिंग आया दोस्तों वो कितना हो गया, जो नाइन ओ क्लॉक का रीडिंग आ गया दोस्तों वो आया minus zero point one two. इस तरीके से आपको फाइनल रीडिंग निकाल लेना है दोस्तों। ये जो है फाइनल रीडिंग है, ये कौन सा फाइनल रीडिंग है, एफ वन के साथ हम लोगों ने एफ टू को माइनस किया तो ये फेस रीडिंग जो है ये फाइनल रीडिंग है। एक्सेल का आप लोग फाइनल रीडिंग इसको बोल सकते हैं दोस्तों। तो इस तरीके से आप लोगों को फाइनल रीडिंग को निकालना है दोस्तों। जब तक आप फाइनल रीडिंग को नहीं निकालिएगा तब तक आप लोग फॉर्मूले में यूज करके Alignment नहीं कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप लोगों को डबल फेस को सिंगल फेस में कन्वर्ट किया जाता है, डबल एक्सल को सिंगल एक्सल में कन्वर्ट किया जाता है दोस्तों। सिंपल सा प्रोसेस था। इस तरीके से आप लोगों को कैलकुलेट कर लेना है। माइनस भी आप लोग कर सक करके देख सकते हैं कैलकुलेटर लेकर। यहाँ देखिए minus zero point one two के साथ माइनस करके देखिए जीरो पॉइंट वन को, तो आपको इतना ही आंसर आएगा। इसको भी आप लोग माइनस करके देख सकते हैं, इतना ही आंसर आएगा। और इसको भी माइनस करके देख सकते हैं आप लोग, minus zero point one two के साथ माइनस करना है जीरो पॉइंट जीरो टू को, तो आंसर आ जाएगा माइनस जीरो पॉइंट वन टू।
इस तरीके से आप लोगों को सारा निकाल कर और आपको रीडिंग लिख लेना है। इतना ध्यान देना है कि जब F1 का ट्वेल्व ओ क्लॉक लीजिएगा उस समय F2 का सिक्स ओ क्लॉक लेना है, F1 का जब थ्री ओ क्लॉक का रीडिंग लीजिएगा उस समय F2 का नाइन ओ क्लॉक का रीडिंग लेना है। इसको याद रखना है। जब भी यहाँ पे देखिए F1 का जब सिक्स ओ क्लॉक का रीडिंग लीजिएगा उस समय F2 का कहाँ ट्वेल्व ओ क्लॉक का रीडिंग लेना है, ऑपोजिट। जब F1 का नाइन ओ क्लॉक का रीडिंग लीजिएगा उस समय F2 का थ्री ओ क्लॉक का रीडिंग लेना है, ऑपोजिट रीडिंग को माइनस करना है दोस्तों, और फाइनल रीडिंग को आपको आसानी से निकाल लेना है। और इसका जो Alignment का फॉर्मूला है वो भी मैं बता देता हूं दोस्तों। फ्रंट फुट वर्टिकल, पहले हम लोग वर्टिकल मोमेंट को समझेंगे। तो वर्टिकल मोमेंट के लिए हम लोग को ये वाला रीडिंग लेना पड़ेगा, ये वाला सिंगल रीडिंग लेना पड़ेगा और रेडियल का ये वाला रीडिंग लेना पड़ेगा। वर्टिकल मोमेंट जब हम लोग चेक करेंगे दोस्तों, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। फॉर्मूले को समझ लीजिए, एफ भागा ए गुना B plus R by two, ठीक है। ये क्या है, फ्रंट फुट वर्टिकल का। बैक फुट वर्टिकल का हम लोग देख लेते हैं अभी, बैक फुट वर्टिकल, ठीक है। अभी बैक फुट वर्टिकल का हम लोग फॉर्मूला समझ लेते हैं, वो है एफ भागा ए गुना B plus C plus R by two. ये जो है फॉर्मूला है दोस्तों, डबल एक्सेल का ये फॉर्मूला है। डबल एक्सेल जो डायल इंडिकेटर से आप रीडिंग लीजिएगा उससे ये वाले फॉर्मूले से आप लोग Alignment कर सकते हैं। ये वर्टिकल मोमेंट का है और एक हॉरिजॉन्टल मोमेंट का है। अभी रेगुलर दो वीडियो और अपलोड होगा जिसपे अभी वर्टिकल मोमेंट का Alignment करके हम लोग देखेंगे किस तरीके से रीडिंग निकाला जाता है। उसके बाद और एक वीडियो अपलोड होगा जिसपे हॉरिजॉन्टल मोमेंट को हम लोग समझेंगे दोस्तों। तो आज जो हम लोगों ने समझा वो फाइनल रीडिंग निकालना समझा। फाइनल रीडिंग कितना आ गया दोस्तों, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे आ गया minus zero point three four, यहाँ पे हो गया minus zero minus zero point double two और यहाँ पे हो गया माइनस जीरो पॉइंट वन टू। तो ये फाइनल रीडिंग हो गया दोस्तों। देखिए जो हम लोगों ने निकाला वो फाइनल रीडिंग मैंने यहाँ पे लिख दिया। तो इस तरीके से आप लोगों को दोस्तों फाइनल रीडिंग निकालना है, डबल एक्सेल को सिंगल एक्सेल में कन्वर्ट करना है, डबल फेस को सिंगल फेस में कन्वर्ट करना है दोस्तों। क्लियर है? वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर इस वीडियो से आपको कुछ भी अच्छा सीखने मिला, नॉलेज मिला, तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा दोस्तों। चैनल का मेंबरशिप अभी तक अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो तुरंत जाकर चैनल का मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मेंबर्स के लिए स्पेशल वीडियो अपलोड हो चुके हैं दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।